Hi everyone, welcome back to my channel run classes 4U में। जैसा कि आप लोग थंबनेल में देख पा रहे होंगे, आज हम गुरुत्वाकर्षण के महत्वपूर्ण प्रश्न करने वाले हैं जो आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है और हर बार एग्जाम में आपके पूछे जाते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। आज का हम पहला सवाल। बोला गया दो पिंडों में से प्रत्येक का द्रव्यमान 40 किलोग्राम है तथा वे परस्पर 2 मीटर की दूरी पर स्थित हैं, उनके बीच गुरुत्वाकर्षण बल का मान ज्ञात कीजिए। तो हमें क्या बताना है, गुरुत्वाकर्षण बल का मान बताना है। ठीक है, तो ये हमारा पहला सवाल है। तो बोला गया है दो पिंड में से प्रत्येक का द्रव्यमान 40 किलोग्राम है। ठीक है, दिख रहा है ना आप लोगों को? ठीक है, बढ़िया है। चलिए अच्छे से दिख रहा है ना। तो दो पिंडों जिनका द्रव्यमान कितना है, 40 किलोग्राम है। ठीक है, मान लीजिए दो पिंड हैं, ये मान लीजिए आपने पहला पिंड, ये मान लीजिए आप लोग दूसरा पिंड। इनके जो द्रव्यमान है कितने हैं, ये भी आपका 40 kg का है और ये भी कितने का है आपका 40 kg का है। इनके बीच जो दूरी है वो कितनी है, वो है आपकी कितनी, 2 मीटर की दूरी पर स्थित है। ठीक है, आपने चित्र से समझ लिया है। आप लिख सकते हो कि दिया है, क्या क्या दिया है जो आपको दे रखा है, द्रव्यमान। ठीक है, द्रव्यमान क्या है आपका यम। ठीक है, द्रव्यमान यम है, m1 और बराबर आपका m2। ठीक है, वो दे रखा है आपको कितना, 40 किलोग्राम। ठीक है, दोनों पिंडों के द्रव्यमान बराबर हैं, उनके बीच की दूरी। ठीक है, यहाँ पे लिखोगे पिंडों के बीच की दूरी क्या, आर दे रखी है कितनी आपकी, 2 मीटर। ठीक है, आपको क्या बताना है, गुरुत्वाकर्षण बल का मान बताना है। ठीक है, तो गुरुत्वाकर्षण बल क्या होता है, ठीक है, गुरुत्वाकर्षण बल के सूत्र से क्या होता है आपका गुरुत्वाकर्षण बल, वो होता है F बराबर होता है आपका G m1 m2 और बटे are square. ठीक है, G क्या है, सर्वात्रिक गुरुत्वाकर्षण नियतांक है, m1 m2 द्रव्यमान है पिंड के, are square क्या है, इन पिंडों के बीच की दूरी है, बल F क्या है, बल। तो F बराबर हो जाएगा, G का मान आपको पता है कितना रखेंगे, 6.67 10 की पावर -11, 6.67 गुणा 10 की पावर -11। m1 m2 कितने हैं आपके, 40 किलोग्राम के हैं। ठीक है, और इनके बीच की दूरी आपकी कितनी है, 2, तो 2 का स्क्वायर कर लेंगे।
तो यहाँ से जो एफ हो जाएगा वो हो जाएगा आपका 6.67 गुणा 10 की पावर -11 गुणा 40 गुणा 40 और बटे 2 का स्क्वायर करेंगे तो 2 गुणा 2 तो 2 दूनी 4, यहाँ कितने बचेंगे 10। यहाँ से आप निकालोगे तो यह बराबर हो जाएगा 6.67 गुणा 10 और गुणा 40, ठीक है, और गुणा कितना 10 की पावर -11, ठीक है। यहाँ से पॉइंट हटाओगे और 2 जीरो बढ़ाओगे तो 1 0 से 1 0 और 2 0 से 2 0, ठीक है। तो यहाँ से जो आपका एफ हो जाएगा वो हो जाएगा 667 गुणा 4 गुणा 10 की पावर -11। तो एफ बराबर हो जाएगा 4 7 28, 4 6 24, 2 26, 4 6 24, 2 26 गुणा 10 की पावर -11। ये आंसर हो गया आपका न्यूटन, ठीक है। अगर और आंसर पढ़ा के लिखना है तो यह बराबर क्या हो जाएगा, यहाँ पे पॉइंट लगाओगे तो 2.668 गुणा 10 की पावर 3 और गुणा 10 की पावर -11, क्योंकि जब भी हम पॉइंट लगाते हैं तो घात जो है प्लस में बढ़ती है, ठीक है। तो यहाँ से जो यह बराबर हो जाएगा वो हो जाएगा 2.668 गुणा 10 की पावर 11 में से 3 गए माइनस के 8 न्यूटन। तो ये हमारा राइट आंसर हो गया। तो उम्मीद करता हूँ आप लोग समझ पाए होंगे। अगर आपको अच्छा लगा हो वीडियो तो शेयर जरूर कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ, ठीक है। तो अब हम करेंगे सवाल नंबर दूसरा। दूसरा क्या बोला गया है, दो पिंडों के बीच की दूरी 90 सेंटीमीटर है, यानी दो पिंडों के जो बीच की दूरी है वो 90 सेंटीमीटर होने से उनके बीच गुरुत्वाकर्षण बल कितना हो जाता है, 1.0 10 की पावर -17 न्यूटन होता है। यदि पिंडों के बीच की दूरी 90 मिलीमीटर कर दी जाए तो गुरुत्वाकर्षण बल कितना हो जाएगा, ठीक है। तो ये अभी बताना है, ठीक है। सबसे पहले जो है दो पिंडों के बीच की दूरी यहाँ पे बोली गई है, ये मान लीजिए एक पिंड है और ये मान लीजिए दूसरा पिंड है, इनके बीच की जो दूरी है वो कितनी है आपकी 90 सेंटीमीटर है, ठीक है। द्रव्यमान इसका m1 मान लीजिए और इसका m2 मान लीजिए, ठीक है। ये दूरी है आपकी कितनी 90 सेंटीमीटर। अगर इसको मीटर में बदलेंगे तो कितना हो जाएगा, तो ये हो जाएगा आपका 90 गुणा 10 की पावर -2 मीटर, ठीक है। ये प्रथम शर्त हो गई, प्रथम शर्त। और इनके बीच जो बल है वो कितना है, 1 गुणा 10 की पावर -17। जो एफ है वो कितना है, 1 गुणा 10 की पावर -17 न्यूटन, ठीक है। द्वितीय शर्त क्या बोली गई है, ठीक है, द्वितीय शर्त यानी कि पिंड तो यही है आपके M1 M2 इस तरह से। ठीक है, मैं चित्र इसलिए बना रहा हूँ जिससे आप आसानी से समझ पाओ। अब इनके जो बीच की दूरी है वो कितनी कर दी, इनके बीच की दूरी कर दी इन्होंने 90 mm। ठीक है, अगर हम इसको बदलेंगे तो कितना हो जाएगा, ये 90 गुणा 10 की पावर -3 मीटर बदल गई। ठीक है, और F जो है इसका F1 मानो और इसका क्या मान लो आप F2। ये क्वेश्चन मार्क है, यही हमें निकालना है। ठीक है ना, ये तो बोला गया है कि गुरुत्वाकर्षण बल कितना हो जाएगा, ये दोनों पिंडों के बीच की दूरी 90 mm कर दी जाए तो गुरुत्वाकर्षण बल कितना हो जाएगा। ठीक है, चित्र तो आपने समझ लिया सारी चीज़ें। ठीक है, चलिए हमने मान लिया, माना पिंड क्या है, पिंड के द्रव्यमान M1 M2 हैं। ठीक है, एक में बल F1 लग रहा है 1 गुणा 10 की पावर -17 के बीच की दूरी हमने बदल लिया है, इसको MKS पद्धति में कर लिया। तो उम्मीद करता हूँ आप समझ तो पा रहे होंगे ना मैंने क्या किया है। ठीक है, चलिए जब आपके जो बीच की दूरी M1 M2 समान, चलो कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, प्रश्नानुसार, ठीक है, गुरुत्वाकर्षण बल यहाँ लिखोगे गुरुत्वाकर्षण बल। ठीक है, ये वाला देखेंगे इस वाले में। ठीक है, इसमें कितना बल लग रहा है F1 1 गुणा की पावर में 17 न्यूटन, बीच की दूरी ये है, तो F1 क्या हो जाएगा, F1 बराबर क्या हो जाएगा आपका, वो हो जाएगा आपका कैपिटल G M1 और M2 बटे R square या R1 square. इसे समीकरण आप 1 डाल दीजिए। ठीक है, और इसी प्रकार क्या, इसी प्रकार आपका F2 कितना हो जाएगा, वो हो जाएगा आपका G M1 M2 और बटे R2 square, समीकरण 2। क्लियर हो गया। चलिए हमने सारे चित्र में आपको बता दिया, आप अपनी मर्जी से जो चाहे वो लिख सकते हो। ठीक है, ऐसे लिख सकते हो दिया है बल F1 बराबर इतना है, दूरी इतनी है। ठीक है, इस तरह से आप लिख सकते हो, पर मैंने आपको ये अच्छे से समझा दिया डायग्राम से। डायग्राम से करोगे तो एग्जामिनर भी आपको पूरे में से पूरे नंबर देगा। ठीक है, अब क्या करोगे, अब करोगे समीकरण 1 को समीकरण 2 से भाग करने पर, ठीक है, कहने का मतलब है 1/2। ठीक है, चलिए तो F1 कितना था आपका, ध्यान से देखिएगा, ठीक है, यही तो है। तो F1 और बटे F2, F1 था आपका G M1 M2 बटे R square, और F2 कितना था, वो भी था आपका G M1 M2 बटे या R1 था और ये R2 का स्क्वायर। क्या चीज़ समान है, तो G M1 M1 M2 समान है। तो क्या हो जाएगा आपका F1 बटे F2 बराबर क्या हो जाएगा 1 बटे R1 square बटे 1 बटे R2 का होल स्क्वायर। ये वाला ऊपर चला जाएगा, ठीक है, क्योंकि ये बटे में है ना, तो ये वाला कहाँ चला जाएगा आपका ऊपर। तो क्या हो जाएगा आपका F1 और बटे F2 बराबर हो जाएगा आपका R2 का स्क्वायर और बटे R1 का स्क्वायर। और F1 का कितना मान दे रखा है आपको, तो F1 का मान दे रखा था आपको 1 गुणा 10 की पावर -17 और बटे आपका F2, यही तो निकालना है। R2 कितना है 90 mm, तो 90 का क्या लिखा था 90 गुणा 10 की पावर -3, यही तो R2 था। आप देख लीजिए, ठीक है, वीडियो को यही तो फ़ायदा है वीडियो में, आप पोस्ट करके भी दोबारा देख सकते हो। ये कितना था आपका R1 90 गुणा 10 की पावर -2 का होल स्क्वायर। तो इसको हल करोगे तो 1 गुणा 10 की पावर -17 और बटे F2 बराबर, इसको हल करोगे तो 90 गुणा 90 और गुणा 10 की पावर -6, ठीक है, दूमा गुणा हो जाएगी। इधर क्या हो जाएगा 90 गुणा 90 गुणा 10 की पावर -4, ये 90 और ये 90 आपस में कट जाएंगे। यहाँ क्या बचेगा 1 गुणा 10 की पावर -17 बटे F2। ऊपर क्या बचा आपका 10 की पावर -6, ये बटे में ऊपर जाके कायम हो जाए, ये वाले क्या हो जाएंगे प्लस में, गुणा 10 की पावर 4, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा आपका 1 गुणा 10 की पावर -17 बटे F2 बराबर ये क्या हो जाएंगे 10 की पावर -2, ठीक है। तिरछी गुणा करोगे क्या हो जाएगा आपका तिरछी गुणा में 10 की पावर -2 F2 बराबर 1 गुणा 10 की पावर -17। ये गुणा में इधर किस में हो जाएंगे आपके भाग में, तो F2 बराबर हो जाएगा 1 गुणा 10 की पावर -17 बटे 10 की पावर -2। ऊपर चले जाएंगे किसके हो जाएंगे आपके प्लस के, तो F2 बराबर हो जाएगा 1 गुणा 10 की पावर माइनस 17 गुणा 10 की पावर 2, ये माइनस के ऊपर प्लस के हो जाएंगे, तो ये F2 बराबर हो जाएगा 1 गुणा 10 की पावर माइनस 15 न्यूटन। तो कितना गुरुत्वाकर्षण बल हो जाएगा 1 गुणा 10 की पावर माइनस 15 न्यूटन। तो उम्मीद करता हूँ आप लोग समझ पाए होंगे। तो वीडियो को शेयर कीजिएगा और चैनल पर पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.